नमस्कार, आपका abhay study में स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे रेलवे और Bihar SI को ध्यान में रखते हुए जीव विज्ञान का संपूर्ण वस्तुनिष्ठ, जो कि खान सर द्वारा तैयार किया गया है। इसको अपने निर्देशन में यह सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। यदि आप इसे देख कर जाते हैं एक हज़ार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को, तो निश्चित रूप से विज्ञान से यानी बायोलॉजी से तो प्रश्न एक भी नहीं छूटेंगे, यह मेरा वादा है। इसमें सभी चैप्टर, इसकी खास विशेषता है कि जीव विज्ञान में जितने भी चैप्टर आते हैं सभी चैप्टर को खास ढंग से प्रस्तुत किया गया है, जिससे कि प्रश्न छूटने की संभावना नहीं है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो आइए हम लोग देखते हैं इसमें पहला प्रश्न। इसमें पहले थोड़ा हार्ड दिया है, लेकिन बाकी एक हज़ार प्रश्न जो हैं कि बहुत ही सरल और अच्छे भाव में दिए गए हैं। तो आइए इसमें देखते हैं हम लोग इसमें पहला प्रश्न। तो इसमें देखिए पहला प्रश्न है कि एक डीएनए अणु में न्यूक्लियोटाइड्स में होते हैं, तो क्या होते हैं? तो इसमें नाइट्रोजनी क्षार और पेंटोज शर्करा प्लस फास्फोरिक अम्ल होते हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। और डीएनए की खोज किसने की थी? तो वाटसन और क्रिक ने की थी। कब की थी? तो आपको उन्नीस सौ तिरपन में की थी, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, जब एक जीन युग्म अन्य इकाई के प्रभाव को छिपाता है तो वह घटना क्या कहलाती है? तो वह घटना आपको एपीस्टेसिस कहलाती है। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, जीन जो बहुप्रभावों को प्रदर्शित करती है क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है आपको प्लियोट्रोपिक, प्लियोट्रोपिक ऑप्शन हो जाएगा दो। और उन्नीस सौ अड़सठ में जीन संश्लेषण के लिए हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार मिला था, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, साइटोक्रोम सक्रिय होता है, तो साइटोक्रोम जो सक्रिय होता है लाल प्रकाश में सक्रिय होता है। ऑप्शन हो जाएगा आपको चार या डी कह सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, कोशिका के कोशिका के खाली स्थान में डीएनए प्रमुख रूप से जमा होता है, तो क्या जमा होता है? इसमें केंद्रक जमा होता है, ध्यान रखिएगा केंद्रक। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी पर एक बड़े उल्कापिंड प्रभाव के परिणाम स्वरूप डायनासोर के विलुप्त होने का सिद्धांत किसकी देन है? तो यह किसकी देन है? तो लुइस अल्वारेज की। और उल्कापिंड से बने एक झील जो कि लोनार झील आप जानते ही हैं, महाराष्ट्र में है, जो कि इस पर नासा भी काफ़ी रिसर्च कर रहा है। नेक्स्ट देखिए, इसमें सभी प्रश्न इंपोर्टेंट दिए हुए हैं और विज्ञान के सभी चैप्टर से दिए गए हैं, इसकी खासियत यही है। नेक्स्ट देखिए, स्कॉटलैंड के रोजलिन इंस्टीट्यूट में बनाया गया डॉली नामक पहला जीव क्लोन था, तो अब तो सभी लोग जानते हैं, यह आपको था भेड़ था, ऑप्शन हो जाएगा सी भेड़। नेक्स्ट देखिए, एक पेड़ की छाल के अंदर जीवित कोशिकाओं की पतली परत को क्या कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको कैम्बियम। यह हो जाएगा ऑप्शन चार। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, एक जीवित कोशिका की संपूर्ण अवयव खाली के रूप में जाना जाता है जिसमें साइटोप्लाज्म और नाभिक शामिल होते हैं, तो उसमें क्या शामिल होते हैं? तो प्रोटोप्लाज्म। ऑप्शन हो जाएगा बी प्रोटोप्लाज्म। नेक्स्ट देखिए, जैविक शब्दावली में, जैविक शब्दावली में दो जीवों के बीच ऐसा संबंध है जिसे एक जीव लाभान्वित होता है और दूसरा जीव अप्रभावित रहता है, तो यह सभी जानते हैं सहभोजिता का नियम कहलाता है। ऑप्शन हो जाएगा तीन। नेक्स्ट देखिए, कोशिका झिल्ली से घिरे कोशिकांग होता है, तो यह कोशिकांग क्या होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम और केंद्रक। तो ऑप्शन हो जाएगा डी। राइबोसोम को प्रोटीन का फैक्ट्री कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। और माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा का घर कहा जाता है, पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, आरएनए में कौन सा क्षारक नहीं पाया जाता है? तो आरएनए में जो होता है थायमीन नहीं पाया जाता, इंपोर्टेंट है। तो क्या पाया जाता है? एडिनिन, गुआनिन और यूरेसिल पाया जाता है, लेकिन थायमीन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, डीएनए में है, तो डीएनए में क्या है? तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा डीएनए में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, यदि आप रेलवे में इसे पूरा कवर कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपसे प्रश्न नहीं छूटेंगे। कोशिका भित्ति में कौन सा पदार्थ नहीं पाया जाता है? तो कौन सा पदार्थ नहीं पाया जाता है? तो प्रोटीन नहीं पाया जाता है। तो क्या पाया जाता है? सेलुलोज, पेक्टिन और लिग्निन पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, सबसे लंबी मानव कोशिका कौन सी होती है? तो सबसे लंबी जो मानव कोशिका होती है तंत्रिका कोशिका होती है। ऑप्शन हो जाएगा चार। नेक्स्ट देखिए, साइटोकाइनेसिस में किसका विभाजन होता है? तो साइटोकाइनेसिस में जो होता है कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है। तो ऑप्शन हो जाएगा दो। भले ही यह थोड़ा आपको हार्ड लग रहा होगा, लेकिन इसके बाद जितने भी प्रश्न हैं वो सब नॉर्मल हैं और आप उसे पढ़े भी होंगे। गुणसूत्र का वह भाग जहां पर गुणसूत्र विनिमय होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे आपको क्रियाजमेटा कहते हैं। ऑप्शन हो जाएगा तीन। नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा झिल्ली होती है, तो प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है? तो अर्धपारगम्य होती है। तो सभी लोग जानते हैं कि प्लाज्मा झिल्ली अर्धपारगम्य होती है। नेक्स्ट देखिए, जंतु कोशिका के तर्कु तंतु का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो यह किसके द्वारा होता है? तो सेंट्रीओल के द्वारा होता है। ऑप्शन हो जाएगा दो। नेक्स्ट देखिए, जैनिको प्रौद्योगिकी, जैनिको प्रौद्योगिकी क्या है? तो यह अनुवांशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त करने का तकनीक है जैनिको प्रौद्योगिकी। तो ऑप्शन हो जाएगा तीन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, डीएनए में उपलब्ध कौन सा यौगिक अमीनो अम्ल नहीं बनाता है? तो कौन सा यौगिक नहीं बनाता है? तो टायरोसिन नहीं बनाता है। तो एडिनिन, गुआनिन, सिस्टोसिन बनाता है, लेकिन आपको टायरोसिन नहीं बनाता है। नेक्स्ट देखिए, जनन कोशिकाओं का निर्माण किस एपिथेलियम से होता है? तो किस एपिथेलियम से होता है? तो यह होता है क्यूबाइडल से, ऑप्शन हो जाएगा फोर। नेक्स्ट देखिए, क्रियाजमा किस अवस्था में निर्मित होते हैं? तो क्रियाजमा जो हैं डिप्लोटीन अवस्था में निर्मित होते हैं। नेक्स्ट देखिए, पैकिटीन अवस्था कब पाई जाती है? तो पैकिटीन जो अवस्था है अर्धसूत्री विभाजन के समय पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा आपको दो। डीएनए की द्विकुंडलिक संरचना किसने दी थी? तो डीएनए की जो द्विकुंडलिक संरचना है वाटसन और क्रिक ने दी थी। कब? उन्नीस सौ तिरपन में, जिसे, जिसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, आरएनए का संश्लेषण किसके द्वारा होता है? तो आरएनए का संश्लेषण जो होता है डीएनए के द्वारा होता है, सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, केंद्रिका यानी न्यूक्लियस किसका संश्लेषण करती है? तो यह संश्लेषण करती है आर आरएनए का, आर आरएनए का ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कोशिका विभाजन के दौरान तर्कु तंतु गुणसूत्र के किस भाग से जुड़े होते हैं? तो यह जुड़े होते हैं, आपको ध्यान रखिएगा, जुड़े होते हैं सेंट्रियोमियर से, सेंट्रोमियर से। थोड़ा समय मिल रहा है तो आप भी गेस कीजिए, इस तरह से आपका सेट रूपी रिवीजन हो जाएगा, इस तरह से आप समझ में आएगा कि आप सेट भी लगा रहे हैं। तो टेलीफेज के दौरान, टेलीफेज के दौरान तो तर्कु तंतु समाप्त हो जाते हैं, केंद्रिका पुनः दिखाई देने लगते हैं और केंद्रक झिल्ली पुनः बन जाती है। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा चार। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ही अच्छे, अच्छे प्रश्न दिए गए हैं, यदि आप इसे लगा कर जाते हैं तो निश्चित रूप से आपसे प्रश्न नहीं छूटेंगे। किस कोशिकांग को कोशिका का विद्युत गृह यानी पावर हाउस ऑफ सेल्स कहते हैं? तो यह तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, यह हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट देखिए, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मुख्य कार्य क्या है? तो इसके कार्य हैं कोशिका का ढांचा बनाना, ऑप्शन हो जाएगा तीन। तीन को आप सी भी कह सकते हैं, ए बी सी के रूप में। केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? तो केंद्रक का जो विभाजन होता है कैरियोकाइनेसिस कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहते हैं? तो किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहते हैं? तो यह कहा जाता है लाइसोसोम को। और लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो डी डी डुबे ने की थी। डी डी डुबे ने की थी कब? तो उन्नीस सौ अंठावन में, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ अंठावन में। नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका भित्ति का प्रमुख अवयव क्या है? तो कोशिका भित्ति का प्रमुख अवयव क्या है? सेलुलोज। और यह सेलुलोज जो होता है कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, ध्यान रखिएगा, केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, जंतु कोशिकाओं में यह नहीं पाई जाती है। इस बात को हंड्रेड, इसीलिए भित्ति होता है तो पौधे को आवरण के रूप में सुरक्षा प्रदान करता है। जीन को वह वहन करने वाली अनुवांशिक इकाइयाँ क्या कहलाती है? तो जीन को वहन करने वाली अनुवांशिक इकाइयाँ डीएनए कहलाती है। ऑप्शन हो जाएगा तीन। नेक्स्ट देखिए, वे गुणसूत्र जो जीवों के कायिक लक्षणों को नियंत्रित करते हैं क्या कहलाते हैं? तो यह कहलाते हैं आपको ऑटोसोम्स। ऑप्शन हो जाएगा दो। नेक्स्ट देखिए, इसमें थोड़ा सा छोटा करते हैं क्योंकि नीचे भी ऑप्शन दिया हुआ है। अनुवांशिक अभियंत्रण के निम्नलिखित प्रभावों पर विचार कीजिए। तो इसमें रोग प्रतिरोधक, वृद्धि वर्धन, जंतु क्लोनिंग, मानव क्लोनिंग। तो इस तरह से आपका ऑप्शन कौन होगा, आप गेस कीजिए। तो इसका हो जाएगा आपको रोग प्रतिरोधन, उसके बाद हो जाएगा वृद्धि रोधन, और उसके बाद हो जाएगा जंतु क्लोनिंग, और इसके बाद ऑप्शन हो जाएगा ये फोर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, त्वचा के क्षतिग्रस्त हो जाने पर कौन सी कोशिकाएं त्वचा की मरम्मत करती है? तो कौन सी कोशिकाएं करती है? तो एपिथेलियम उत्तक करती हैं। तो एपिथेलियम कोशिकाएं यानी उत्तक भी लिखा रहता है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन हो जाएगा दो। नेक्स्ट देखिए, जीनोम चित्रण का इनसे संबंध है। तो जीनोम चित्रण का संबंध किससे है? तो जीन्स का चित्रण से। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको दो। नेक्स्ट देखिए, कोशिकाओं में सी ओ टू एवं एच टू ओ का विखंडन कहाँ होता है? तो यह होता है आपको माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में किस कोशिकांग को एटम बम कहते हैं? तो किस कोशिकांग को एटम बम कहते हैं? तो लाइसोसोम को। लाइसोसोम को क्यों कहते हैं? क्योंकि यह आत्महत्या की थैली कही जाती है। जब यह फट जाता है तो मनुष्य की मृत्यु हो जाती है, इसीलिए एटम बम इसे कहा गया है। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा जूम करते हैं। कोशिका निम्न में कौन सी पाचन थैली कहलाती है? तो कौन सी पाचन थैली कहलाती है? तो यह लाइसोसोम, क्योंकि वह पचा लेती है अपने अंदर कोशिकाओं को जो जाता है। नेक्स्ट देखिए, एलोसोम होते हैं तो एलोसोम लिंग गुणसूत्र होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा फोर। नेक्स्ट देखिए, आप इतने कम समय में अधिक सेट नहीं लगा सकते हैं, केवल यह मात्र आपको एक हज़ार जो प्रश्न हैं आपको साढ़े तीन या चार घंटे में ही उपलब्ध करा दिए जाएंगे और आप रिवीजन के तौर पर देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। निम्नलिखित में से किसको किसी कोशिका में अचल संपत्ति माना जाता है? तो अचल संपत्ति माना जाता है न्यूक्लिक अम्ल को, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी या फोर। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा छोटा करते हैं क्योंकि गुणसूत्र, तो गुणसूत्र तो एक मुख्य घटक के रूप में डीएनए से बने होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, एक व्यक्ति में माइटोकॉन्ड्रिया की डीएनए व्युत्पन्न होती है, तो व्युत्पन्न होती है आपको माता से, ध्यान रखिएगा माता से। नेक्स्ट देखते हैं, रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी के विकास के पश्चात यह तकनीक संभव हुई, तो कौन सी तकनीक? तो टीकाकरण, ध्यान रखिएगा टीकाकरण, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, आरएनए का अभिप्राय है, तो आरएनए का जो अभिप्राय है आपको तो राइबोन्यूक्लिक एसिड, यह तो कई एग्जाम में पूछ लिया गया है रेलवे के, इसलिए आपको इसे हंड्रेड परसेंट ध्यान रखना है। डीएनए का संरचना, डीएनए का जो संरचना होता है क्या होता है? तो दोहरी कुंडली की होती है, ऑप्शन हो जाएगा फोर। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा इसे जूम करते हैं। निम्नलिखित में किस कोशिका को शक्तिगृह कहा जाता है? तो यह तो सभी जानते हैं, यह कहा जाता है सूत्र कणिका यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया। ध्यान रखिएगा, हिंदी में इसका नाम है सूत्र कणिका और इस तरह से आप माइटोकॉन्ड्रिया ध्यान रख सकते हैं। दोनों बात याद रखिएगा, कहीं आपको सूत्र कणिका दे देगा तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि एग्जाम का जो अब प्रचलन है थोड़ा नजरिया बदल गया है। शारीरिक कोशिकाओं को प्रक्रिया से विभाजित किया जाता है, तो किसकी प्रक्रिया से? तो अर्धसूत्रण से विभाजन किया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें दो। नाभिक के अलावा डीएनए किस कोशिकांग में भी पाया जाता है? तो यह पाया जाता है आपको नाभिक के अलावा किसमें? तो माइटोकॉन्ड्रिया में। थोड़ा समय मिल रहा है तो आप भी गेस कीजिए, इस तरह से आपका रिवीजन हो जाएगा। कोशिका का ऊर्जा का आधार क्या है? तो कोशिका के जो ऊर्जा का आधार है वो माइटोकॉन्ड्रिया है, इसीलिए इसे पावर ऑफ हाउस कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, जीन का संरचनात्मक इकाई क्या है? तो जीन का जो संरचनात्मक इकाई है डीएनए है, ऑप्शन हो जाएगा डी, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महेश वर्णवाल का एनसीईआरटी सार संग्रह संपूर्ण अलग अलग विषय का मास्टर वीडियो बना दिया गया है, चैनल पर आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, जीन है तो जीन क्या है? तो जीन अनुवांशिकी की इकाई है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको यहाँ दो रहेगा, तीन बी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ प्रत्येक जीवित कोशिका में पाया जाता है? तो कौन सा पदार्थ प्रत्येक जीवित कोशिका में पाया जाता है? तो ऑप्शन हो जाएगा आपको एक, प्रोटीन। प्रोटीन जो है सभी जीवित कोशिकाओं में पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, यूकैरियोटिक, जो यूकैरियोटिक जीवों में अनुवांशिक पदार्थ में पाया जाता है तो इसमें पाया जाता है आपको गुणसूत्रों के रूप में, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। नेक्स्ट देखिए, नई जाति की उत्पत्ति का कारण क्या है? तो जो नई जाति की उत्पत्ति का कारण है तो जनन पृथक्करण और विभिन्नता एवं संकरण और चयन एवं उत्परिवर्तन, तो यह जो सभी है नई जाति के बनने के लिए उपयुक्त है। तो इसी से हम मानव का विकास हुआ है। ध्यान रखिए, पहले तो सबसे पहले शैवाल हुआ था, शैवाल के बाद मान लीजिए सरीसृप हुए, बंदर हुए, गोरिल्ला हुए, तो उससे मानव का विकास हुआ है। तो इन्हीं कारणों से हुआ है, यही नई जाति की उत्पत्ति हुई है मानव के रूप में। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका आपको डी। नेक्स्ट देखिए, भक्षी कोशिकाओं का कार्य करने वाली यकृत कोशिकाएं होती है, तो यकृत कोशिकाएं क्या होती है? तो इसमें कुप्फर कोशिकाएं होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी, कुप्फर कोशिकाएं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा डीएनए को अनुवांशिक पदार्थ की मान्यता से संबंधित नहीं है? तो कौन इसमें संबंधित नहीं है? तो इसमें आपको हो जाएगा ग्रिफिथ है, ओसवाल्ड एवेरी है, थोड़ा सा ऊपर करते हैं इसको, इसमें वाल्टीमोर एवं टेनिन नहीं है और हर्षे एवं चेज है। तो इस तरह से ऑप्शन आपका हो जाएगा सी, ऑप्शन हो जाएगा सी सही है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, किसी जीव जाति की आबादी में उत्परिवर्तन जीन के फैसले की संभावना तब होती है जब, कब होती है? तो जब इसका प्राकृतिक चयन हो जाता है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, मानव की उत्पत्ति किस युग में हुई है? तो मानव की जो उत्पत्ति है किस युग में हुई है? तो सभी जानते हैं कि जो मानव की उत्पत्ति है प्लायोसीन युग में हुई है। ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। और अरावली की उत्पत्ति किस काल में मानी जाती है? तो जो अरावली की उत्पत्ति है इसमें प्री कैम्ब्रियन काल में मानी जाती है, प्री कैम्ब्रियन काल में 570 मिलियन। और अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो अरावली की सबसे ऊंची चोटी है आपको गुरु शिखर, कितना है? तो 1722 मीटर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, यह राजस्थान में है। अरावली कहाँ है? राजस्थान में है। नेक्स्ट देखिए, यदि मानव वृद्धि हार्मोन जीन का प्रयोग करके ऐसा चूहा पैदा किया जाए जो चूहे के सामान्य आकार से आठ गुना हो तो इसकी तकनीक को क्या कहेंगे? तो इसकी तकनीक को कहेंगे आप संकरण। ऑप्शन हो जाएगा ए, संकरण। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, जैव फिल्म क्या होती है? तो जैव फिल्म जो होती है सेल, दांत या तैल बिंदु आदि के पृष्ठ पर संचित सूक्ष्म जीव होती है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको इस तरह से तीन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, इसमें देखिए ऑप्शन दिया हुआ है काफ़ी, इसको हम लोग मिलाएंगे। तो इसमें देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, जिसमें एक, एक तो एक, एक वक्तव्य ए दिया हुआ है, दूसरा कारण आर दिया हुआ है। तो इसमें से कौन होगा? तो इसमें हम लोग मिलाएंगे। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं में प्रोकैरियोटिक कोशिका की अपेक्षा अधिक डीएनए होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए यूकैरियोटिक अपेक्षाकृत रूप से अधिक विकसित होते हैं और अनुवांशिक रूप से प्रोकैरियोटिक की अपेक्षा अधिक जटिल होते हैं। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपको ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या प्रस्तुत करता है। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा ए, इसमें दोनों जो कथन है सत्य है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं अब निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से किस कोशिका में प्रकाशीय यानी फोटो एवं ऊष्मा रासायनिक प्रतिक्रियाएं विभिन्न सीलों पर घटित होती है? तो देखिए इसमें हम लोग ऑप्शन देखेंगे किसमें घटित होती है। तो यहाँ ऑप्शन देखिए दिया हुआ है, तो यह जो घटित होती है आपको क्लोरोप्लास्ट में दिया हुआ है, ऑप्शन हो जाएगा आपको दो, क्लोरोप्लास्ट में। अब देखते हैं, देखिए निम्नलिखित में कौन सा प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है? तो कौन सा प्रोटीन संश्लेषण में? तो राइबोसोम, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जीवों का अनुवांशिक संगठन जीनोटाइप कहलाता है, जबकि बाह्य संगठन कहलाता है, तो बाह्य संगठन कहलाता है फिनोटाइप, फिनोटाइप। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा एक प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स के एकांतर व्यवस्था के सही क्रम को दर्शाता है? तो कौन दर्शाता है? तो इसमें आपको दर्शाता है वायरस, अमीबा, जीवाणु और हाइड्रा। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सी संरचना और प्रकार एक सही युग्म नहीं है? तो कौन सा युग्म नहीं है? तो गोल्जी कॉम्प्लेक्स संकु, संकुल अणुओं का टूटना नहीं है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको एक। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें देखिए थोड़ा सा छोटा करते हैं इसको। जब adenine, cytosine, guanine, thymine, uracil यह दिया हुआ है। इसके बाद देखिए डीएनए के दोहरी लड़ियों के एक लड़ी में न्यूक्लियाइड्स के अनुक्रम में टैग कैट इसके पूरक लड़ी होगी, तो इसके पूरक कौन सी लड़ी होगी? तो देखिए इधर देखते हैं, इसमें ऑप्शन यहाँ दिया हुआ है। तो इसके जो पूरक जो लड़ी होगी, तो इसके पूरक जो लड़ी होगी तो वह होगी आपको सी जी, देखिए जी सी टी, जी इसमें होगी जी सी टी और ए जी सी, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको एक। इसको ध्यान रखिएगा, ये तो यूपीएससी लेवल तक में भी हमको लगता है क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछा जाएगा। जीवन की उत्पत्ति हुई थी, तो जीवन की उत्पत्ति हुई थी जल में, और जल में भी किसकी हुई थी? तो सबसे पहले शैवाल की उत्पत्ति हुई थी, शैवाल की, ध्यान रखिएगा शैवाल की। और यह जीवन की उत्पत्ति कब हुई थी? तो यह हुई थी तीन दशमलव आठ बिलियन वर्ष हुई थी। यह अभी हाल ही में Bihar SI के एग्जाम में यही प्रश्न पूछा गया था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, एक पुनर् एक पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी प्रयोग में डीएनए खंडों को जोड़ने वाला उत्तरदायी एंजाइम है। तो जो उत्तरदायी एंजाइम है तो रेस्ट्रिक्शन और एंडोन्यूक्लिएज है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको एक। नेक्स्ट देखिए, लाइसोसोम है तो सभी जानते हैं पाचन केंद्र होता है, यह किसी भी पित्त को पचा देता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस प्रकार के कोशिका विभाजन में गुणसूत्रों का विनिमय होता है? तो किसमें गुणसूत्रों का विनिमय होता है? तो अर्धसूत्री विभाजन में, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको दो। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। एटीपी का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो एटीपी का निर्माण सभी जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट देखिए, कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? तो सभी जानते हैं कि कोशिका झिल्ली प्रोटीन और लिपिड की बनी होती है। इसे निश्चित रूप से ध्यान रखिएगा क्योंकि यह कई एग्जाम में अभी तक पूछा जा चुका है। नेक्स्ट देखिए, डार्विन ने जीव जातियों की उत्पत्ति किसके द्वारा बताई? तो डा, डार्विन ने जीव जातियों की उत्पत्ति किसके द्वारा बताई? तो ऑप्शन देखिए इसमें दिया हुआ है, तो इसमें प्राकृतिक चयन का जो सिद्धांत था वो डार्विन ने ही दिया था, तो ऑप्शन हो जाएगा नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत जो दिया था डार्विन ने दिया था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा वैज्ञानिक पृथ्वी पर जीवन के विकास संबंधी कार्य से संबंधित नहीं है? तो कौन से नहीं है? तो मोरंगन नहीं है, तो सभी जानते हैं चार्ल्स डार्विन है, लैमार्क हैं, लैमार्क हैं और वाकमैन है। तो इस तरह से दो नहीं होंगे और बाकी सभी होंगे। नेक्स्ट देखिए, डीएनए में चार प्रकार के न्यूक्लियाइड्स पाए जाते हैं, ये कौन से हैं? तो सभी जानते हैं कि एडिनिन, गुआनिन, थाइमिन, साइटोसिन होते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा दो। नेक्स्ट देखिए, डीएनए के प्यूरीन में नाइट्रोजन क्षारकों का सही युग्म है, तो इसमें सही युग्म हो गया एडिनिन। एडिनिन जो जुड़ा रहता है गुआनिन से जुड़ा रहता है, ध्यान रखिएगा एडिनिन का संपर्क रहता है गुआनिन से। नेक्स्ट देखिए, प्रोकैरियोटिक जीवों में सबसे सूक्ष्म कोश रचना है, तो सबसे सूक्ष्म कोश रचना है माइकोप्लाज्मा, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, जीवन की उत्पत्ति किस काल में हुई थी? तो जीवन की उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन काल में हुई थी, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और प्री कैम्ब्रियन काल में ही अरावली की उत्पत्ति हुई थी पाँच सौ, पाँच सौ सत्तर मिलियन पूर्व, ध्यान से रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है। जीवन की उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन काल में और जल में हुई थी, सबसे पहले शैवाल की हुई थी। नेक्स्ट देखिए, अनुवांशिक का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो अनुवांशिक का नियंत्रण होता है सभी जीवों में डीएनए एवं कुछ में आरएनए के द्वारा होता है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन या सी। नेक्स्ट देखिए, जीवों की प्रति इकाई वर्गफल या आयतन का आयतन संख्या कहलाती है, तो यह क्या कहलाती है? तो यह जीव संख्या घनत्व, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका में अनुपस्थित होता है, तो प्रोकैरियोटिक कोशिका में जो है केंद्रीय, केंद्रीयकृत भित्ति जो है अनुपस्थिति होता है, केंद्रीय की, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, मेंडल के प्रभाविता नियम के अनुसार संतानों में उपस्थित कारकों के जोड़े में एक कारक नर तथा दूसरा मादा से आता है, ध्यान रखिएगा, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में किसे कोशिका का ऊर्जा केंद्र कहा जाता है? तो यह सभी जानते हैं कि कोशिका का ऊर्जा केंद्र माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है। थोड़े समय के लिए बीच में अंतराल बच रहा है तो उसमें आप गेस कीजिए, लगाइए, आपका इससे रिवीजन बहुत अच्छा होगा। निम्नलिखित में किस कोशिका द्रव्यीय कोशिका में यूकैरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं माना जाता है? तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यह माना जाता है यूकैरियोटिक कोशिका में प्रोकैरियोटिक माना जाता है, तो ग्लाइसोऑक्सीसोम को माना जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, कोशिका किसके कारण स्फीत हो जाते हैं? तो कोशिका जो किसके कारण से स्फीत हो जाते हैं? तो अंतःपरासरण के, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। जीन युग्मों में नहीं पाए जाते हैं, तो जीन युग्मों में जो है युग्मक नहीं पाए जाते हैं, तो शरीर की कोशिकाओं में पाए जाते हैं, निषेचन के पश्चात अंडे में पाए जाते हैं और युग्मनज में पाए जाते हैं, लेकिन युग्मकों में नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, रंध्री छिद्र की परिवेशी विशिष्ट अपरिवर्तित अधिचर्म कोशिकाओं को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं आपको रक्षक कोशिकाएं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, जीवाणविक कोशिकाओं में नहीं होता है, तो जीवाणुविक कोशिकाओं में जो है सूत्रकणिका नहीं होता है। सूत्रकणिका का तात्पर्य क्या हुआ? माइटोकॉन्ड्रिया, ध्यान रखिएगा माइटोकॉन्ड्रिया ही दिया हुआ है लेकिन हिंदी दिया हुआ है, तो राइबोसोम जीवद्रव्य कोशिका जीवाणु कोशिकाओं में होता है लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, कुछ डायनासोरों के पर थे, पर का मतलब पंख, यद्यपि वे उड़ नहीं पाते थे परंतु पक्षियों के पर होते हैं जो उड़ने में उनकी सहायता करते हैं। विकास के संदर्भ में इसका अर्थ यह है कि, तो इसका अर्थ क्या है, तो देखिए नीचे ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसका अर्थ है कि पक्षियों का विकास सरीसृपों से हुआ है। पक्षियों का विकास किससे हुआ है? सरीसृपों से हुआ है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको फोर। नेक्स्ट देखिए, जीवन की उत्पत्ति किस दिशा में बनने वाले यौगिक थे? तो जीवन की उत्पत्ति जो प्रोटीन्स तथा केंद्रक अम्ल, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, कोशिका झिल्ली पाई जाती है, तो कोशिका झिल्ली जो पाई जाती है पादप एवं पशु कोशिकाओं दोनों में होती है, पाई जाती है कोशिका झिल्ली। ध्यान रखिए कोशिका झिल्ली। और कोशिका जो भित्ति है केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है कोशिका भित्ति, और झिल्ली होती है जंतु कोशिका में भी, जंतु को मतलब पशु में भी पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, अनुवांशिकता की इकाई है, तो अनुवांशिकता की क्या इकाई है? तो वंश प्ररूप यानी कि जीन, जीन से ही एक जीव दूसरे में विकास करते हैं और निरंतर यह कड़ी चलती रहती है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, जीव एकक का पावर हाउस इनमें से किसे कहा जाता है? तो यह कई बार क्वेश्चन आ गया, माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट देखिए, जो इजी है तो इजी है। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है, तो जीवों में अत्यधिक विविधता का क्या कारण है? तो यह सहभागिता, ऑप्शन हो जाएगा आपको दो। नेक्स्ट देखिए, प्राणी कोशिका भित्ति सारभूत रूप से किससे बनती है? तो यह जो बनती है आपको लिपिड बाई लेयर से बनती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन या सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, प्रोकैरियोटिक में सबसे सूक्ष्म कोशिका रचना होती है, तो किसकी रचना होती है? तो माइकोप्लाज्मा की होती है, ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। नेक्स्ट देखते हैं, पौधे में अर्धसूत्री विभाजन कहाँ होता है? तो पौधे में जो अर्धसूत्री विभाजन होता है परागकोश में होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। थोड़ा सा समय मिल रहा है उसमें एक सेकंड के लगभग में, तो आप उसे गेस कीजिए। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर कौन सी कोशिकाएं पाई जाती है? तो कौन सी कोशिकाएं पाई जाती है? तो राइबोसोम, ध्यान रखिएगा राइबोसोम। नेक्स्ट देखिए, एपिफिलस कोशिकाएं वे कोशिकाएं हैं जो पुष्प दल से निकलती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन या सी। नेक्स्ट देखिए, पादप कोशिकाओं में क्या नहीं पाए जाते हैं? तो पादप कोशिकाओं में सेंट्रियोल नहीं पाए जाते हैं, यानी कि कोशिका झिल्ली नहीं पाई जाती है और कोशिका भित्ति पाई जाती है। लाइसोसोम, रिक्तियां, माइटोकॉन्ड्रिया तो पाई ही जाती है। नेक्स्ट देखिए, पादप कोशिकाओं जंतु कोशिकाओं में, में से किस प्रकार भिन्न होते हैं? तो यह किस प्रकार भिन्न होते हैं? तो कोशिका भित्ति के रूप में यह भिन्न होते हैं। देखिए पादप कोशिका जंतु को, पादप कोशिका में जो कोशिका भित्ति पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है और जंतु कोशिका में कोशिका झिल्ली पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, इसी रूप से भिन्न होते हैं। यह कई एग्जाम में पूछा गया है, Bihar SI में भी अभी यह प्रश्न आया था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होता है और होते हुए नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर। तो इसमें आप सभी लोग जानते हैं कि जैव उर्वरक में कौन सा प्रयोग होता है। तो देखिए इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं ताकि आपको समझ में आए सभी ऑप्शन। तो जैव उर्वरक, तो जैव उर्वरक में कौन सा प्रयोग होता है? तो जैव उर्वरक में आपको एजोला, नीलहरी शैवाल और अल्फा अल्फा जो घास एक प्रकार का होता है, यह सभी प्रयोग होता है, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन का मात्रा यह जो होते हैं पौधे में बढ़ाते हैं, तो यह जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा आपको ए बी सी, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, अब इसमें देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, कथन दिया है ए, तो गोल्डन राइस चावल जैव प्रौद्योगिकी से एक ऐसी उपलब्धि है जो उपभोक्ताओं के लिए भी उतनी ही लाभप्रद है जितनी कि किसानों के लिए। क्यों? तो इसमें देखिए ऑप्शन दिया होगा, तो इसमें फिर आर दिया है, वो कारण ये था, आर दिया है, तो कारण क्या है? तो इस चावल का पीलापन बीटा कैरोटीन की अधिक मात्रा को प्रदर्शित करती है, जो यौगिक शरीर में विटामिन ए से परिवर्तित होता है। निम्न कूटों का प्रयोग, सही उत्तर दीजिए। तो देखिए इसमें सिंपल बात यह है कि आप इसे ध्यान कैसे रख सकते हैं, तो जो ए है गलत है, आर सही है। तो आर किस लिए सही है कि सिंपल जान लीजिए कि जो गोल्डन राइस होता है उसमें विटामिन ए की यानी कि कैरोटीन की मात्रा अधिक होती है और यह मतलब कि किसानों को अधिक मूल्य में लाभ देता है। सिंपल यही बात लिखा है, लेकिन इतना घुमा फिरा के लिखा है। विटामिन ए गोल्डन चावल, तो गोल्डन चावल का सबसे पहले अभी तो फिलीपींस, फिलीपींस हाईलाइटेड है इस चावल के लिए, चावल के संकरण के लिए। तो ने-, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, बंथरा में प्लांट फील्ड जीन बैंक है, तो इसमें क्या है? तो इसमें आपको, तो देखिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है आपको, संकटापन्न वर्ग के रूप में पौधे को सुरक्षित रखेगा, जैविक भिन्नता की दस्युता को रोकेगा, आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण पौधों की पहचान करेगा। तो इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी बंथरा प्लांट फील्ड में जीन बैंक होता है, तो अब सभी सही है। नेक्स्ट देखिए, पादप वृद्धि अनुमापन के साथ किस प्र-, किस भारतीय वैज्ञानिक का नाम लिखा जाता है? तो किस भारतीय वैज्ञानिक का? तो जेसी बोस का, जिसने केस्कोग्राफ को, क्रेस्कोग्राफ को खोज किया था। इसका काम किया गया है तो पौधे की वृद्धि को यह मापता है क्रेस्कोग्राफ, जेसी बोस किए थे, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? तो निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? तो माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का शक्ति केंद्रक है, यानी कि पावर हाउस है, बिल्कुल सही है। तो पांच बार क्वेश्चन इसी सेट में आ गया। नेक्स्ट देखिए, उसे ध्यान रखना है। पादप कोशिकाओं के भीतर ग्रेना और स्ट्रोमा पाए जाते हैं, तो ग्रेना और स्ट्रोमा पाए जाते हैं क्लोरोप्लास्ट में, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, पत्ती की वे कोशिकाएं जो भोजन नहीं बनाती है, तो भोजन कौन सी नहीं बनाती है? तो द्वार कोशिकाएं नहीं बनाती है, तो स्पंजी कोशिकाएं, खंभ कोशिकाएं और बाह्य त्वचा की कोशिकाएं भोजन बनाती है, लेकिन यह नहीं बनाती है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, डीएनए उपस्थित रहता है, तो डीएनए किसमें उपस्थित रहता है? तो केंद्रक में, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, अर्धसूत्रण विभाजन के फलस्वरूप निर्मित संतति कोशिकाएं भिन्न भिन्न होती है मातृ कोशिकाओं से, क्योंकि, तो क्यों होती है? तो इसमें थोड़ा सा ऊपर करते हैं। अर्धसूत्रण विभाजन क्रिया के दौरान जीन विनिमय होता है, इसीलिए होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, एक प्रारूपी जन प्रारूप का संकर अनुपात होता है, तो संकर अनुपात क्या होता है? तो इसमें हो जाएगा एक दो एक अनुपात होता है। तो संकर जो होता है एक प्रारूप से दूसरे प्रारूप में, तो एक अनुपात दो अनुपात एक होता है। यह लूसेंट में भी क्वेश्चन दिया हुआ है, आप देख लीजिएगा बायोलॉजी में। जब गुणसूत्रों के बिना विभाजन के कोशिका विभाजन होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं आपको असूत्री विभाजन, यानी एमाइटोसिस, यानी कि बिना गुणसूत्र के, तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, कॉर्क कोशिका भित्ति का एक महत्वपूर्ण घटक है, इसका महत्वपूर्ण घटक क्या होता है? तो पेक्टिन होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। पृथ्वी पर देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी पर जीवन के विद्यमान होने के लिए कौन सी प्रक्रिया आवश्यक है? तो इसके लिए कौन सी प्रक्रिया आवश्यक है? तो ऑप्शन देखते हैं हम लोग, इसमें ऑप्शन में क्या दिया हुआ है? तो ऑप्शन में आपको दिया हुआ है पादप द्वारा प्रकाश संश्लेषण। जब प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो जो ऑक्सीजन है ओ टू की प्राप्ति नहीं होगी, तो जीव जंतु जीवित नहीं रह सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, किसमें रखे जाने पर कोशिका का आयतन बढ़ जाता है? तो जो कोशिका का आयतन बढ़ जाता है तो अल्प परासरणी दाबी के घोल से बढ़ जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, किस जैविक प्रक्रिया में वायु जीव अवायु जीव दोनों ही कार्बनिक पदार्थों को अवक्रमित करते हैं? तो किस प्रक्रिया में करते हैं? तो यह कंपोस्टीकरण के प्रक्रिया में करते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, एक मृदु उत्तक कोशिका जो कि कोशिकाएं अजैव पदार्थ संग्रह करती है क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है आपको आइडियोब्लास्ट, आइडियोब्लास्ट या विचित्र कोशिका, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको दो। नेक्स्ट देखिए, जंतु कोशिका से पादप कोशिका किसकी उपस्थिति के कारण अलग होती है? तो यह तो कई बार क्वेश्चन आ गया, तो कोशिका भित्ति के वजह से जो जंतु कोशिका पादप कोशिका से अलग होती है। जंतु कोशिका में पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाया जाता है, जंतु कोशिका में कोशिका झिल्ली पाया जाता है। बार बार बता देते रहे, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, कोशिका भित्ति की अनम्यता का कारण क्या है? तो इसकी अनम्यता का कारण है लिग्निन, तो ऑप्शन हो जाएगा दो। गुणसूत्र में कुल प्रोटीन का हिस्टोन प्रतिशत लगभग होता है, तो कितना होता है? तो इसमें होता है नब्बे, नब्बे प्रतिशत होता है। नेक्स्ट देखिए, मेंडल ने मटर में कुल कितने लक्षणों का वंशागति अध्ययन किया? तो मेंडल जो मटर में किए थे तो कितने? तो यह सात किए थे, ऑप्शन हो जाएगा दो। यह याद रखिएगा चूंकि कई बार यह प्रश्न आ चुका है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, गुणसूत्र संरचना निम्नलिखित में से किसके द्वारा बदल जाती है? तो किसके द्वारा बदल जाती है? तो विस्थापन, न्यूनता और द्विगुणन से बदल जाती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? तो न्यूक्लियस के बाहर जो डीएनए होता है माइटोकॉन्ड्रिया मिलता है, या तो दो बार प्रश्न आ गया। जैव विविधता को किस रूप में जाना जाता है? तो जैव विविधता को जो जाना जाता है पारिस्थितिकी तंत्र विविधता के रूप में। और पारिस्थितिकी तंत्र के जो पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो रिटर ने प्रयोग किया था। और पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग किया था किसने? तो एजी, ध्यान रखिएगा, एजी टॉन्सले ने किया था, एजी टॉन्सले ने किया था, ध्यान रखिएगा, पारिस्थितिकी रिटर। और देखिए भारतीय पारिस्थितिकी तंत्र को के तो रामदेव मिश्रा, ध्यान रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है, रामदेव मिश्रा भारतीय पारिस्थितिकी तंत्र के जनक माने जाते हैं, रामदेव मिश्रा, रामदेव मिश्रा। ये बाबा रामदेव को मत समझिएगा, बाबा रामदेव नहीं, रामदेव मिश्रा। नेक्स्ट देखिए, भोजन, प्रकाश और स्थान की प्रतिस्पर्धा कहाँ पर सबसे अधिक गंभीर है? तो सबसे गंभीर जो होती है एक ही क्षेत्र में नीके पैदा होने वाली निकट संबंधी प्रजातियों में, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको दो। नेक्स्ट देखिए, लाइसोसोम में पाए जाते हैं, तो लाइसोसोम में आपको पाचक एंजाइम पाए जाते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको फोर। नेक्स्ट देखिए, अर्धसूत्री विभाजन किस अवस्था में गुणसूत्रों का युग्मन होता है? तो किस अवस्था में युग्मन होता है? तो जाइगोटीन, ऑप्शन हो जाएगा बी जाइगोटीन। नेक्स्ट देखिए, कोशिका का नियंत्रण कक्ष यानी कंट्रोल सेंटर किसे कहते हैं? तो यह कहते हैं, सभी जानते हैं, केंद्रक को, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, किसी जीव कोशिका का ऊर्जा रूपी पैकेट है तो क्या है? तो यह है आपको एटीपी, एटीपी एड्रीनो ट्राइप ट्राइफॉस्फेट होता है, ट्राइफॉस्फेट, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं पाया जाता है? तो डीएनए में जो होता है यूरेसिल नहीं पाया जाता, तो गोवानिन, साइटोसिन, एडेनिन पाया जाता है और यह जो क्षार होता है नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, आप इसे एक बार सेट लगा लेते हैं तो निश्चित रूप में आप आत्मविश्वास बायोलॉजी में आपको पैदा हो जाएगा प्रश्न बनाने का। बैक्टीरियोफेज में क्या पाया जाता है? तो बैक्टीरियोफेज में जो पाया जाता है न्यूक्लियो प्रोटीन पाया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको तीन। नेक्स्ट देखिए, प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो प्लाज्मा झिल्ली जो होती है लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कोशिका के अंदर सूचनाओं का प्रवाह होता है तो किसके द्वारा होता है? तो आरएनए के द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको एक। नेक्स्ट देखते हैं, डीएनए किसमें पाया जाता है? तो डीएनए जो है माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या होती है तेईस, यानी कि तेईस दूना छियालीस, छियालीस यानी तेईस जोड़ी भी कह सकते हैं और छियालीस भी कह सकते हैं, दोनों याद रखिएगा, तेईस जोड़ी छियालीस, और जो होती है चौवालीस यानी कि बाईस प्लस बाईस जो होती है समान होती है, और जो तेईसवां जोड़ी होती है एक्स और वाई होती है, यही भिन्न होती है, इसी की वजह से लड़का और लड़की होता है। नेक्स्ट देखिए, कोशिका विभाजन से संबंधित है, तो कोशिका विभाजन जो है साइटोकाइनिन से संबंधित, साइटोकाइनिन जो है कोशिका विभाजन से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में किस अंग को कोशिका का प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है? तो किस अंग को कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको राइबोसोम को। देखिए यह प्रश्न पूछा भी गया है आपको लोको पायलट में, तो ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किसे कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है कोशिका की आत्महत्या की थैली? तो ये तो कई बार प्रश्न आ चुका। नेक्स्ट देखिए, आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह के वीडियो आपको हम हमेशा उपलब्ध कराते रहेंगे। इंटेस्लिटन म्यूकोसत इपिथेलियम में कौन सी कोशिका म्यूकस को स्रावित करती है? तो कौन सी स्रावित करती है? तो गॉबलेट कोशिका स्रावित करती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, ब्रेड अथवा इडली को लोई फूल जाती है, इसका कारण क्या है? तो सभी लोग जानते हैं कि इसका कारण है ईस्ट कोशिकाओं की वृद्धि, ऑप्शन हो जाएगा तीन या सी। नेक्स्ट देखिए, वंशागति के नियम के साथ जुड़े वैज्ञानिक हैं, तो कौन से वैज्ञानिक हैं? तो ये वैज्ञानिक हैं जोहान्स ग्रेगर मेंडल हैं, जोहान्स ग्रेगर मेंडल, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो प्राकृतिक जो चयन का सिद्धांत है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यह डार्विन द्वारा, डार्विन द्वारा दिया गया था। ऑप्शन हो जाएगा सी, डार्विन द्वारा। देखिए जूनियर इंजीनियर आरआरबी में पूछा है 2019 का, जो कि लेटेस्ट है। नेक्स्ट देखिए, सरल उपकला, जो सरल उपकला है क्या होता है? तो एक कोशिका के बराबर मोटी कोशिका होता है। देखिए इसमें प्रश्न भी दिया हुआ है कि किस तरह के प्रश्न जो अभी हाल में पूछे जा रहे हैं, तो इसमें देखिए एक कोशिका के बराबर मोटी होती है। आरआरबी जूनियर इंजीनियर में पूछा गया है 2019 में, इसे आप ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं, अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अब अभ्यास प्रश्न देखते हैं, जो कि नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट पार्ट आ गया, अब इसे देखते हैं। अगला चैप्टर है तारामीन क्या है। तो तारामीन क्या है? तो समुद्रिक स्तनपायी जिन्हें हम एकिनोडर्म कहा जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको 3। नेक्स्ट देखिए, समुद्री गाय यानी डुगोंग क्या है? तो समुद्री गाय अभी क्या है? तो एक स्तनपायी है, जो कि तमिलनाडु में, ध्यान रखिएगा, तमिलनाडु में इसके लिए एक अभ्यारण्य भी बनाया गया है समुद्री गाय के लिए। तो अभी लेटेस्ट ये करंट का है, तो यह प्रश्न पूछे जाने की संभावना अधिक है। तमिलनाडु में इसके लिए एक जो बंगाल की खाड़ी में है साइड में बनाया गया है, ध्यान रखिएगा। अभी हाल में 2021 की हम बात कर रहे हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, एक कोशिका के जीवन काल में डीएनए नाभिक कितनी बार विभाजित हो जाता है? तो यह विभाजित हो जाता है आपको, यह प्रजाति एवं वातावरण पर निर्भर करता है, इसकी कोई संख्या निश्चित नहीं है। नेक्स्ट देखिए, बिना शल्क वाली मछली कौन सी होती है? तो बिना शल्क वाली मछली जो होती है कैटफिश होती है, बिना शल्क वाली मछली। थोड़ा सा इसे जूम करते हैं। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अनुवांशिक सूचना का स्थानांतरण पूरा किया जाता है, तो किसके माध्यम से? तो ये पूरा किया जाता है आपको डीएनए द्वारा, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी। नेक्स्ट देखिए, गुणसूत्र किससे बने होते हैं? तो गुणसूत्र जो है डीएनए एवं प्रोटीन के बने होते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा डी या 4। नेक्स्ट देखिए, सूक्ष्म जीवाणुओं युक्त पदार्थों का शीतीकरण एक प्रक्रिया है जिसका कार्य क्या है? तो जिसका कार्य है आपको जीवाणुओं के जीव द्रव्य का संकुचन, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, मछलियां जमे पानी की झील में जीवित रह सकती हैं क्योंकि, तो क्यों रह सकती हैं? तो झील के तली का पानी नहीं जमता है, क्योंकि पानी का अधिकतम घनत्व कितना होता है? 4 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि ऊपर का बर्फ़ तो जम जाता है नीचे, लेकिन नीचे जो जल होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर ही होता है, इसीलिए मछलियाँ जीवित रहती है। नेक्स्ट देखिए, मछली निम्नलिखित में की सहायता से सांस लेती है, तो किसकी सहायता से सांस लेती है? तो हो जाएगा आपको गिल की सहायता से सांस लेती है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से किसके, किसने यह मूल अभिधारणा प्रस्तुत की थी कि सभी जीव कोशिकाओं से बने हुए हैं? किसने यह प्रस्तुत की थी? तो यह प्रस्तुत की थी आपको रॉबर्ट हुक, और रॉबर्ट हुक के बाद टी स्वान ने। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, जीव कोशिका पादप कोशिका से भिन्न होती है क्योंकि इसमें पाया जाता है, तो इसमें क्या पाया जाता है? तो देखिए इसमें पाया जाता है आपको कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, हरित लवक नहीं पाए जाते हैं और तार केंद्र होते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, ये तो क्वेश्चन कई बार आ चुका, पहले देखेंगे होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा जीवित स्तनपायी है? तो सबसे बड़ा जीवित स्तनपायी कौन है? तो नीली व्हेल है। नीली व्हेल ये स्तनपायी है लेकिन समुद्र में रहता है। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको। चींटी के कितने पैर होते हैं? तो जो चींटी के होते हैं इसमें आपको आठ पैर होते हैं। चींटी कीट वर्ग में नहीं आता है, कीट जोड़ी होता है जो, तो उसमें छः जोड़ी, छः पैर होते हैं, तीन जोड़ी टांग होती है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन हो जाएगा, यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है अभी तक। नेक्स्ट देखिए, कौन सा जीव मिट्टी की उर्वरता को बनाए रखता है? तो आप लोग तो सभी जानते हैं केचुआ, इसे किसानों का मित्र भी कहा जाता है केचुआ को। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? तो आरएनए का जो मुख्य कार्य है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा शीत रक्त जानवर है? तो शीत रक्त जो जानवर है छिपकली है, तो कई बार प्रश्न पूछा भी जा चुका है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, कीट निम्नलिखित में से संबंधित है, तो कीट जो किससे संबंधित है? तो यह एंथ्रोपोडा से संबंधित है, तो ऑप्शन हो जाएगा फोर। एक दोस्त ने कमेंट किए थे कि सर पचास पचास क्वेश्चन बनाइए, तो पचास क्या आप एक ही मास्टर वीडियो आपको उपलब्ध करा दिया जा रहा है, आप उसमें पचास पचास करके डेली देख सकते हैं। पचास से कुछ होने वाला नहीं है, आप तैयारी कीजिए, लगे रहिए, क्योंकि परीक्षा बहुत टफ हो चुका है। प्रश्न का लेवल देख रहे हैं आप। गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? तो गोल्जी काय का प्रमुख कार्य है स्राव, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, तंत्रिका तंतु किसकी रोधी ट्यूब द्वारा परिबद्ध होते हैं? तो ये किसके द्वारा परिबद्ध होते हैं? तो माइलिन के द्वारा होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा तीन। सबसे बड़ा पक्षी कौन है? तो सभी लोग जानते हैं कि सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस जंतु की सबसे लंबी जीवन अवधि होती है? तो यह भी सभी लोग जानते हैं कि कछुआ 180 वर्ष तक जी सकता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, ऑलिव रिडले कछुआ का निडल स्थल निम्नलिखित में कौन सा है? तो यह कौन सा है? तो गाहिर माथा, गाहिर माथा ऑप्शन हो जाएगा। ये कहाँ है? तो उड़ीसा में, ध्यान रखिएगा उड़ीसा में है। कछुआ के वहाँ तीन प्रजातियाँ पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा एक परजीवी नहीं है? तो कौन सा जो परजीवी नहीं है? तो मच्छर जो परजीवी नहीं है, तो चिल्लर, घरेलू मक्खी ये जो हैं परजीवी हैं। नेक्स्ट देखिए, अनुवांशिकता को नियंत्रित करने वाले कारकों के लिए जीन शब्द किसने दिया था? तो जीन जो शब्द है किसने दिया था? तो डब्ल्यू जोहानसन ने जीन शब्द का प्रतिपादन किया था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, दूध से दही जमने में कौन से जीवाणु काम आते हैं? तो दूध से जो दही जमने में तो सभी लोग जानते हैं लैक्टोबैसिलस जीवाणु आते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा जीवाणु नहीं है? तो कौन सा जीवाणु नहीं है? तो सभी लोग जानते हैं कि पोरीफोरा जो है जीवाणु नहीं है, तो कोकाई, वाइब्रियो और स्पिरिला जो जीवाणु है, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा सी। कोशिका में कोशिका का द्रव को घेरने वाली झिल्ली क्या कहलाती है? तो यह तो इंपॉर्टेंट है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहलाती है। इसे निश्चित रूप से वीवीआई कर लीजिए क्योंकि ये प्रश्न कोशिका से आने की संभावना रहती है, तो उसमें यह इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में कौन सा स्तनपायी नहीं है? तो कौन स्तनपायी नहीं है? तो इसमें आप ध्यान दे सकते हैं कौन स्तनपायी नहीं है। तो दरियाई घोड़ा क्या है? स्तनपायी नहीं है। तो व्हेलर, डॉल्फिन और ब्लू शार्क सभी स्तनपायी के अंतर्गत आते हैं, लेकिन दरियाई घोड़ा नहीं है। इनमें कौन सा एक कीट के शरीर का उत्सर्जन है? तो कीट के शरीर का कौन सा उत्सर्जन है? तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपको लाछा, तो मोती मूंगा नहीं है, तो लाछा है। नेक्स्ट देखिए, लाइकेन दो जीवों को सहजीवन माना जाता है, वे सूक्ष्म जीव हैं, तो वे सूक्ष्म जीव कौन हैं? तो शैवाल और कवक, तो ऑप्शन हो जाएगा दो। नेक्स्ट देखिए, न्यूरॉन इकाई है, तो न्यूरॉन जो इकाई क्या है? तो तंत्रिका तंत्र की उत्तक की जो इकाई होती है न्यूरॉन, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा स्तनधारी नहीं है? तो कौन स्तनधारी नहीं है? तो इसमें मगरमच्छ जो है स्तनधारी नहीं है। तो बाघ, डॉल्फिन, डॉल्फिन को ऐसा मत समझ लीजिए कि डॉल्फिन जलीय जीव है, स्तनधारी है लेकिन जल में रहता है, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा इसका डी, मानो तो है ही। विषाणु में निम्न में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो विषाणु में जो प्रोटीन पाया जाता है आपको प्राइमरी प्रोटीन पाया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी। नेक्स्ट देखिए, इनमें कौन सा कोशिका विभाजन में सबसे लंबा फेज है? तो सबसे जो लंबा फेज है पैकोटीन, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। चींटी सामाजिक कीट है क्योंकि, क्योंकि वह कॉलोनियों में रहती है, ऑप्शन हो जाएगा वह कॉलोनियों का मतलब संख्या के रूप में रहती है। नेक्स्ट देखिए, उत्तक है एक, तो उत्तक क्या है? तो उत्तक है एक, तो उत्तक क्या है? तो इसमें समान कोशिकाओं का समूह जो है उत्तक होता है। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा छोटा करते हैं क्योंकि इसमें ऑप्शन दिया हुआ है। सूची वन को सूची टू से मिलान करना है इसमें, तो मिलान करने वाला है देखिए, तो इसमें आपको एक कोशिकीय जीव, तो एक कोशिकीय जीव हो गया, सबसे पहले अमीबा हो जाएगा एक कोशिकीय जीव। उड़ान रहित चिड़िया, तो उड़ान रहित जो चिड़िया है सभी जानते हैं कीवी, कीवी कहाँ यह पाया जाता है? तो न्यूजीलैंड में पाया जाता है। कीवी कहाँ पाया जाता है? न्यूजीलैंड में। जल एवं थल दोनों पर निवास करने वाला, तो जल एवं थल पर दोनों पर निवास करने वाला कौन है? तो यह आपको टर्टिल कच्छप है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपको बी। फिर उसके बाद बेलनाकार एवं अविभक्त शरीर, तो यह हो जाएगा हुक वर्म, इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा बी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, जूम कर लेते हैं। कशेरुकी दंड की संख्या कितनी होती है? तो कशेरुकी दंड की जो संख्या होती है अट्ठाईस होती है, ध्यान रखिए कशेरुकी दंड की जो संख्या होती है वो अट्ठाईस होती है। विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का सबसे निकटतम प्राणी कौन सा है? तो इसमें सबसे निकटतम प्राणी तो सभी लोग जानते हैं बंदर है। नेक्स्ट देखिए, क्योंकि बंदर के लक्षण जो हड्डी तड्डी रहते हैं सब मानव में लगा दिए जाते हैं ऑपरेशन में टूट फूट के बाद। स्तनपायी जो अंडे देता है, तो स्तनपायी जो अंडे देता है तो बक्कत बिल प्लेटिपस यह अंडे देता है। नेक्स्ट देखिए, अब प्लेटिपस, देखिए प्लेटिपस अभ्यारण्य यह ये जीव पहले ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और इसके लिए विश्व का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य ऑस्ट्रेलिया में बनाया गया है। इस बात को करेंट की दृष्टि से ध्यान रखिएगा क्योंकि करेंट से भी जोड़ के पूछ लिए जाते हैं प्रश्न। मधुमक्खी और टिड्डा किस वर्ग से संबंधित हैं? तो मधुमक्खी और टिड्डा जो हैं कीटाणु वर्ग से संबंधित हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्न में किस प्राणी की आंखें एक दूसरे से स्वतंत्र रहकर एक साथ दो दिशाओं में देख सकती है? तो दो देख सकती हो गिरगिट, यानी कि एक आंख से आगे देख सकता है उसी समय पीछे भी देख सकता है, यह गुण पाया जाता है गिरगिट में। गिरगिट में ध्यान रखिएगा, एक आंख से आगे भी देख सकता है और एक आंख से उसी समय पीछे देख सकता है, यह गुण पाई जाती है गिरगिट में। नेक्स्ट देखिए, डायनासोर कशेरुकों के किस वर्ग में आते हैं? तो डायनासोर जो हैं आते हैं सरीसृप वर्ग में, डायनासोर सरीसृप वर्ग में। यह जुरासिक युग में पाए जाते थे, जुरासिक युग में। तो इसमें तो जुरासिक पार्क कई फिल्म भी बन चुके हैं डायनासोर पर, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, विकासवादी सिद्धांत जानवरों और पौधों के वर्गीकरण के लिए किया गया है। इसके अनुसार हम मानव मानव किस वर्ग में आते हैं? तो जो मानव हैं सभी जानते हैं कि स्तनपायी में आते हैं। नेक्स्ट देखिए, कीटों में निर्वोचन निर्मोचन इसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो इकडायनोसन के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो ऑप्शन हो जाएगा तीन। नेक्स्ट देखिए, 1831 में एक कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की थी? तो केंद्रक की जो खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, ध्यान रखिएगा।
नाभिक के अलावा डीएनए किस कोशिका में पाया जाता है? तो नाभिक के जो अलावा होता है माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। माइटोकॉन्ड्रिया का नाम किया था सी बेंडा ने, ध्यान रखिएगा सी बेंडा ने। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा पशु लुप्त हो चुका है? तो कौन सा पशु लुप्त हो चुका है? तो डोडो जो है पशु लुप्त हो चुका है। यह इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि आपको हम क्या बताएं, इसका कहानी आपको बता देते हैं कि डोडो मॉरिशस में पाया जाने वाला एक पक्षी था, ठीक है। यह एक विशेष प्रकार के वृक्ष के फल को खाता था, तब जाके यह वृक्ष पुनः दोबारा अंकुरण होता था, जन्म लेता था, चूँकि बीज पर आवरण पाया जाता था। तो क्या किए कि डोडो ऐसा उड़ने वाला पक्षी नहीं था, सारे शिकारी और पर्यटन की दृष्टि से वहाँ लोग गए और इसे डोडो पक्षी को मार के खा गए। जब डोडो पक्षी को मार के खा गए तो यह फल का वृक्ष अब क्या होता था कि इसके ऊपर से आवरण नहीं हट पाया, पुनः ये अंकुरण नहीं हो पाया और उस क्षेत्र का सारा जो वृक्ष है वह सूख गया, क्योंकि जो एक बार जन्मा था वो तो जन्मा ही फिर सूख गया। और यह विश्व की सबसे पारिस्थितिकी तंत्र की मतलब कि दुखी घटना मानी जाती है डोडो पक्षी के वजह से। तो यह मॉरिशस में पाया जाने वाला पक्षी था, आप इसे ध्यान रख सकते हैं। फल को खाता था तो ऊपर से ऊपर से इसके का आवरण हट जाता था, जिसकी वजह से पुनः यह अंकुरण लायक होता था, नया पौधा बनता था। जब ये इसको मार ही दिया तो यह पौधा फिर नहीं बन पाया, जो पहले से था कुछ तीस या चालीस समय तीस या चालीस समय में विलुप्त हो गया। यह आप हाई लेवल की एग्जाम में पूछा जाता है, लो लेवल के एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, लेकिन दे दिया है तो आप इसे ध्यान रख सकते हैं। एक चींटी इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण अपने चारों ओर की वस्तुएं देख सकती है? तो देख सकती है किसके वजह से? तो यह सिर के ऊपर नेत्र से, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन एक स्तनपायी है? तो कौन स्तनपायी है? तो प्लेटिपस जो है स्तनपायी है, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। इनमें से कौन उड़ सकता है? तो इसमें कौन उड़ सकता है? तो हॉर्नबिल उड़ सकता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अमीबा उदाहरण है, तो अमीबा किसका उदाहरण है? तो एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखते हैं, जीव विज्ञान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो जीव विज्ञान के पिता के रूप में तो सभी जानते हैं कि किन्हें जाता है, अरस्तु को जाना जाता है और इन्हें जंतु विज्ञान का पिता भी कहा जाता है। और ये अरस्तु कहाँ के थे? तो यूनान के दार्शनिक थे और इन्हें जीव विज्ञान, संगीत, कवि के रूप में भी बहुत काफ़ी ज्ञान हासिल था। नेक्स्ट देखते हैं, दूध का दही जमना, दूध का दही जमना की क्रिया के कारण होता है, तो किसके कारण से होता है? तो जीवाणु के, तो ऑप्शन हो जाएगा सी, और लैक्टोबैसिलस होता है उसमें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं।
निम्नलिखित में कौन कौन सा सरीसृप नहीं है? तो कौन सरीसृप नहीं है? तो ऑक्टोपस जो है सरीसृप नहीं है। तो मगरमच्छ, मॉनिटर छिपकली, अजगर जो है सरीसृप है, ऑक्टोपस नहीं है। ऑक्टोपस एक मृदु कवची है, ध्यान रखिएगा, मृदु कवची है। हम इस तरह से प्रश्न बताते रहेंगे तो समय ज़्यादा लग जाएगा, हम अलग से थोड़ा कम ही बताएंगे। अब कीटों को अभिलक्षित किया जाता है, तो कीटों को जो अभिलक्षित किया जाता है संयुक्त पैरों के तीन युग्मों से, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सबसे विशालकाय जीवित स्तनपायी है? तो सबसे जो विशाल स्तनपायी है नीली व्हेल है, भले ही जल में रहता है लेकिन यह स्तनपायी में आता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, बिच्छू में श्रवण यानी सांस लेना अंग क्या है? तो यह अंग जो है बुक लंग्स है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, अक्सोन फाइबर को बिंसवाहक बनाया जाता है, तो किसके द्वारा बनाया जाता है? तो माइलिन शीथ से बनाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, यह वृक्ष चमगादड़ों द्वारा परागित होता है, तो किसके द्वारा परागित होता है? तो काइदेलिया पिन्नेटा से सरागित होता है, आपको परागित होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, इस एपिथेलियम की कोशिकाओं पर सामान्यतः सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं, तो किसमें सूक्ष्मांकुर पाए जाते हैं? तो स्तंभी में पाए जाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, बैसिलस जुरिंथिएसिन्स इस किसका उदाहरण है? तो यह उदाहरण जो है जैव नासी का उदाहरण है, बैसिलस जुरिंजिएंसिस। नेक्स्ट देखते हैं, जानवरों की हड्डियों और दांतों में मौजूद मुख्य रासायनिक पदार्थ क्या है? तो यह मुख्य रासायनिक पदार्थ कैल्शियम फास्फेट है, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में किस में अनुवांशिक परिवर्तन की घटना उत्पन्न होती है? तो किसमें अनुवांशिक परिवर्तन की घटना उत्पन्न होती है? तो यह होती है डीएनए में, ऑप्शन हो जाएगा सी, डीएनए में। नेक्स्ट देखिए, जीव उत्तक का एक उदाहरण है, तो कौन सा जीव एक उत्तक होता है? तो रक्त जो है एक संयोजी जीव है जो उत्तक का उदाहरण है। रक्त जो होता है संयोजी उत्तक होता है, ध्यान रखिएगा, जो कि एक जीव का उदाहरण है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। बिच्छू में श्रवण यानी सांस लेना अंग क्या है? तो यह जो अंग है बुंक लंग्स है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, वह शब्द ढूंढिए जो शेष शब्दों से भिन्न है, तो शेष शब्दों से कौन भिन्न है? तो शार्क क्या है शेष शब्दों से भिन्न है। तो व्हेल, डॉल्फिन, कॉड सभी जो इसमें हड्डियां देखिए नहीं पाई जाती है, इसमें जो हड्डियां होती है नहीं पाई जाती है, यह भिन्न है, आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, एक डीएनए अणु, एक डीएनए अणु में न्यूक्लियोटाइड्स में होते हैं, तो क्या होते हैं? तो नाइट्रोजनी क्षार प्लस पेंटोज शर्करा प्लस फास्फोरिस अम्ल होते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी या तीन, जो भी कह लीजिए आप। नेक्स्ट देखिए, अब ऑप्शन दिया हुआ है, तो पहले तो इतना ऑप्शन ही दिया हुआ है। देखिए, इसमें इसका उनहत्तर का कोई प्रश्न ही नहीं लग रहा है। देखते हैं इसमें क्या है, इसको छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें कोई प्रश्न नहीं दिया हुआ है, दूसरे ढंग का दे दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य स्तनपायी वर्ग से संबंधित है, निम्नलिखित में से कौन इनमें से संबंधित नहीं है? तो कौन इनमें से संबंधित नहीं है? तो आपको हो जाएगा आंसर छिपकली संबंधित नहीं है। तो चूहा, बिल्ली, सुअर है लेकिन छिपकली नहीं है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको इसका बी। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए आर्दवार्क और आर्दवुल्फ में क्या अंतर है? तो इसमें क्या अंतर है? तो इसमें देखते हैं कि क्या अंतर है। इतना बड़ा बड़ा प्रश्न दिया हुआ है, तो इसमें जो अंतर है आपको, तो इसमें अंतर है देखिए, तो आर्दवार्क एक उभयचर है और आर्दवुल्फ एक पर्वतीय भेड़ है, यही अंतर है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका का पावर हाउस कहलाता है, तो कोशिका का पावर हाउस तो सभी जानते हैं, यह कहलाता है आपको माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन मोनोसैकेराइड शर्करा का एक रूप नहीं है? तो कौन सा एक रूप नहीं है मोनोसैकेराइड का? तो माल्टोज नहीं है, तो ग्लूकोज, ग्लैक्टोज और फ्रुक्टोज है और माल्टोज नहीं, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन एक सर्वभक्षी है? तो कौन सर्वभक्षी है? तो इसमें जो सांप है, सांप जो है सर्वभक्षी है, ध्यान रखिएगा इसमें सर्वभक्षी है, मानव भी सर्वभक्षी में ही आता है। यौन प्रयोजन में माता पिता का योगदान होता है, तो माता पिता का योगदान होता है अपने जीन्स का आधा हिस्सा से, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्न जानवरों में से किसकी अपेक्षाकृत अधिक लंबी आंत होती है? तो सबसे लंबी जो आंत होती है खरगोश की होती है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा डी। देखिए यह पूछा गया है प्रश्न, आरआरबी असिस्टेंट लोको पायलट में प्रश्न पूछा गया है। वैज्ञानिक वर्गीकरण में वर्गीकरण की मूल इकाई क्या है? तो वर्गीकरण की जो मूल इकाई है नस्ल होता है, ऑप्शन बी। यह भी प्रश्न देखिए पूछा गया है। नेक्स्ट देखिए, जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ओपेरिन का रासायनिक विकास, यह तो अब वीवीआई कर लीजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है यह, यह पूछा भी गया है। देखिए नेक्स्ट देखते हैं, जीवों की वह घटना क्या है जिसमें मादा जननकोश गर्भाधान के बिना नया जीव बनाने के लिए विकसित होता है? तो वह क्या है? तो आपको ऑप्शन हो जाएगा आपको मोनोगैमी, मोनोगैमी है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको इसमें तीन। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, अब इसमें 80 आ गया। जंतुओं का सबसे बड़ा समूह है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जंतुओं का जो होता है सबसे बड़ा समूह है जिसमें तिलचट्टा टिड्डा आता है, ध्यान रखिएगा, तो ऑप्शन हो जाएगा बी, ये पूछा भी गया है। नेक्स्ट देखिए, माँ के शरीर के अंदर बच्चे के विकास में मनुष्यों के मामले में लगभग कितने महीने में होता है? तो यह महीने में होता है, सभी लोग जानते हैं, 9 महीने में होता है। शरीर कोशिका की दो परतों से बना होता है, तो किसकी परत से बना होता है? तो यह होता है आपको सिलेंट्रेट का शरीर कोशिका की दो परतों से बना होता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है? तो कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है हाइड्रा, तो ऑप्शन हो जाएगा 3। देखिए पूछा भी गया है। शायद जानवरों का सबसे बड़ा समूह है, तो ये तो इम्पोर्टेंट हो गया ऑर्थोपोडा, इसमें टिड्डा आता है, तो टिड्डा आप देखबे करते हैं कि कितना अधिक अभी पाकिस्तान में अटैक किया था, भारत में भी आया था टिड्डा का प्रकोप। निम्नलिखित में कौन सा कशेरुकियों की एक विशेषता नहीं है? कौन कशेरुकियों की विशेषता नहीं है? तो इसमें विशेषता यह नहीं है, तो कौन विशेषता है? तो वे कोएलोमेट होते हैं, वे त्रिस्तरीय यानी ट्रिप्टोब्लास्टिक होते हैं, उनके जीवन के एक स्तर पर पृष्ठ रज्जु यानी नोटोकार्ड का निर्माण होता है। तो यह सभी बात याद रखना है, यह नहीं है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण प्रवार, पूर्ण प्रवार यानी मोलस्का संघ से संबंधित नहीं है? तो कौन मोलस्का संघ से संबंधित नहीं है? तो एंटीनोड नहीं है। तो घोंघा, कैंटन, ऑक्टोपस है। जो घोंघा ऑक्टोपस है इसका जो कवच होता है वह कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ध्यान रखिएगा कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, यह पूछा भी गया है प्रश्न।